जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस वर्ष 2023 के दूसरे माह फरवरी के महीने के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए फरवरी माह कैसा रहेगा, इस महीने में कौन-कौन से ग्रह राशि बदलेंगे, आपके लिए उन ग्रहों का प्रभाव कैसा होगा, कौन सा ग्रह ज्यादा पावरफुल होगा, कौन सा ग्रह से आपको सबसे ज्यादा लाभ मिलेंगे और किससे आपको सावधानी रखनी होगी, सब कुछ हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे इस फरवरी माह के बारे में। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो देखिए, फरवरी का जो महीना है, जो अगर बात करूं बुध की, तो ये बुध का राशि परिवर्तन इस महीने में होगा और साथ में सूर्य का राशि परिवर्तन होगा, जो कि हर महीने राशि बदलते हैं सूर्यदेव। और इस महीने की शुरुआत से ठीक एक दिन पहले 30 जनवरी को शनि जो है वो कुंभ राशि में अस्त हो जाएंगे। यानी इस फरवरी के महीने में शनि जो है वो अस्त रहेंगे। अभी कुंभ राशि में विराजमान है लेकिन वो अस्त रहेंगे। अस्त होने का मतलब है कि उनका जो प्रभाव है वो कम देखने को मिलेगा, अपना प्रभाव वो खो देते हैं, प्रभावहीन हो जाते हैं। अब कुंभ राशि के लोगों के लिए इस महीने में जब शुरुआत होगी तो शनि तो स्वराशिगत हैं और सूर्य और बुध आपके पहले भाव में बैठे हुए हैं, यानी कि आपके प्रथम भाव लगन में ही विराजमान होंगे वर्ष की महीने की शुरुआत में। तो आपको महीने की शुरुआत से ही अच्छे फल देखने को मिलेंगे, सकारात्मक फल देखने को मिलेंगे। और 15 फरवरी के दिन क्या होगा कि सूर्य का राशि परिवर्तन है और बृहस्पति आपके दूसरे भाव में है, तो सूर्य का जो राशि परिवर्तन होगा वो बृहस्पति के साथ युति होगी। बृहस्पति के साथ युति से कई तरह के परिणामों में बदलाव होगा। एक तो आर्थिक रूप से आपके लिए लाभकारी समय रहेगा। राहु तीसरे भाव और केतु नौवें भाव में है, तो ये आपके लिए क्या करेंगे, थोड़ी सी चुनौतियां लेकर आ सकते हैं, जिम्मेदारियों को बढ़ा सकते हैं। जिम्मेदारियां बढ़ती हैं, चुनौतियां आती हैं, तो थोड़ी बहुत टेंशन भी होती है। लेकिन पहले हम आपके कार्यक्षेत्र के बारे में जानेंगे, कार्यक्षेत्र कैसा है, उसके बाद आर्थिक जीवन, फिर प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन, स्वास्थ्य, शिक्षा, सब चीज के बारे में। तो चलिए जानते हैं कार्यक्षेत्र आपका कैसा है। तो इस महीने में शनि जो है अस्त होकर आपके लगन में बैठे होंगे। 15 फरवरी तक का समय आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। और 15 फरवरी के बाद जो आपके प्रथम भाव में युति होगी वो आपके पेशेवर जीवन को सबसे अधिक प्रभावित करेगी। सूर्य सबसे अधिक प्रभावित करेगा। एक तो आपके लिए काम का प्रेशर ज्यादा लेकर आ सकता है, यानी कामकाज आपके लिए ज्यादा रहेगा कार्यक्षेत्र में। दूसरे भाव में जो गुरु बैठे हैं वो बहुत मदद करने वाले होंगे इस महीने में। गुरु आपके लिए मजबूत हैं और इस महीने में सबसे अधिक मदद आपके लिए गुरु ही करेंगे, क्योंकि शनि तो अस्त स्थिति में बैठे हैं। तो ये जो लोग खुद का व्यवसाय चला रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय है। इस महीने उम्मीद से ज्यादा लाभ की प्राप्ति हो सकती है। और कुछ लोगों के लिए अगर लाभ भी नहीं मिला ना तो भी वो नो प्रॉफिट नो लॉस की स्थिति में रहेंगे, यानी टेंशन कोई नहीं रहेगी आपको। बस थोड़ा सा रणनीति में सुधार करने की आवश्यकता होगी। अगर रणनीति में सुधार करेंगे तो अच्छा रहेगा। इसके अलावा गुरु बृहस्पति क्या करते हैं, आपकी आर्थिक स्थिति को भी देखते हैं और शनि के अस्त होने की वजह से आपका जो खर्चा है वो कम होगा, आपका जो व्यक्तित्व है उसमें भी बदलाव देखने को मिलेगा। अगर आर्थिक स्थिति की बात देखें तो शुरुआती जो पंद्रह दिन हैं वो बहुत अच्छे हैं। शुरुआती महीने के जो पंद्रह दिन है बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। उसका जो पंद्रह दिन के बाद का जो समय है वो स्थितियां तो ठीक हैं, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा सा खर्चा रहेगा, ये अच्छा खर्चे को बढ़ा सकता है। शुक्र जो है वो क्या करेंगे, शुक्र जैसे ही इस महीने में शुक्र दूसरे भाव में आपके गोचर करेंगे मीन राशि में, तो आपके लिए अच्छे धन लाभ की संभावनाएं बननी शुरू हो जाएंगी। जो लोग खुद का व्यवसाय चला रहे हैं इस महीने का अंत उनके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। आपको उस दौरान अच्छे मुनाफे कमाने के कई बड़े अवसर प्राप्त हो पाएंगे, कई बड़े अवसर प्राप्त हो पाएंगे। तो शुक्र भी आपके लिए अच्छे रहेंगे। अब तो आपके आर्थिक स्थिति के लिए भी जो है ग्रहों की स्थितियां अच्छी ही बनी हुई हैं, बस कुछ काम ज्यादा करना पड़ सकता है आपको, इसलिए आपको बस अपने काम पर ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता होगी। अब बात करेंगे प्रेम जीवन और वैवाहिक जीवन के बारे में। प्रेम संबंध और दाम्पत्य जीवन के लिहाज से देखें तो छोटी मोटी समस्याएं आती रहेंगी, क्योंकि शनि पहले भाव में मौजूद हैं, लगन में मौजूद हैं और जो शुक्र की स्थिति है वो शुरुआती समय में आपको थोड़ा सा परेशान कर सकती है, प्रेम जीवन में भी परेशान कर सकती है और जो अविवाहित जातक हैं उनके लिए भी विवाह में थोड़ी देरी भी हो सकती है। जो लोग शादीशुदा हैं उनको दाम्पत्य जीवन में सामंजस्य में थोड़ी सी कमी आ सकती है, लेकिन ये जो सभी चीजें हैं ये पंद्रह फरवरी के बाद ठीक हो जाएंगी। प्रेम जीवन भी अच्छा हो जाएगा, वैवाहिक जीवन भी अच्छा हो जाएगा। शुक्र जैसे ही मीन राशि में प्रवेश करेंगे तो ये सारी चीजों में आपको राहत देखने को मिलेगी, मधुरता देखने को मिलेगी, वैवाहिक जीवन में मधुरता देखने को मिलेगी और प्रेम संबंध में भी मधुरता देखने को मिलेगी। तो बस आपको शुरुआती थोड़े ध्यान रखना है फरवरी माह की शुरुआत में, बाद में जो समय होगा वो काफी अच्छा होगा। पारिवारिक जीवन की अगर बात करें तो दूसरे भाव में जो स्थित गुरु बृहस्पति हैं वो पारिवारिक समस्याओं को कम करेंगे और इस महीने में आपका अपने परिवार के लोगों के साथ किसी यात्रा पर जाने का योग भी बना हुआ है। पंद्रह फरवरी 2023 इसके बाद क्या है, शनि जो प्रथम भाव में पहले से विराजमान है, सूर्य यहाँ प्रवेश करेंगे, बुध यहाँ प्रवेश करेंगे, तो तब थोड़ी सी स्थितियों में मतभेद हो सकता है, लेकिन आप हर एक चीज को संभालने के काबिल होंगे और अपनी वाणी के दम पर लोगों के बीच में हुई तकरार को आप खत्म कर पाएंगे।
जो एक अच्छी चीज़ होगी कि आप हर एक चीज़ को अच्छे से साबित कर पाएंगे, अच्छे से ध्यान आप दे पाएंगे हर एक चीज़ पर। इस महीने में जब सूर्य का राशि परिवर्तन होगा 15 फरवरी को, और साथ में बुध भी राशि बदलेंगे और शुक्र भी बदलेंगे, तो देखिए सूर्य का जो राशि परिवर्तन है वो आपको थोड़ा परेशान कर सकता है, लेकिन जो शुक्र का राशि परिवर्तन होगा वो पॉजिटिव रिजल्ट लेकर आएगा। गुरु के साथ बैठकर अच्छे समय का निर्माण करेगा, बहुत अच्छा करेगा। अब कुंभ राशि की मैं अगर बात कर रही हूँ तो देखिए शनि की बात जरूर होती है, क्योंकि ये शनि की राशि है, शनि के स्वामित्व वाली राशि है। तो आपकी जो तार्किक शक्ति है वो इस महीने में बहुत अच्छी रहेगी। क्रिएटिव लोगों के लिए समय बहुत अनुकूल कहा जा सकता है, आपकी क्रिएटिविटी बढ़ेगी। राहु और केतु की वजह से आपका मन आध्यात्मिक चीजों में भी लगेगा, धर्म कर्म की चीजों से भी आप जुड़े रहेंगे, आध्यात्मिक तौर पर भी आप सक्रिय रहेंगे, आपका झुकाव रहेगा उस तरफ। और इस महीने में कुछ अच्छे चांसेस आपको मिल सकते हैं, कामकाज के सिलसिले में विदेश यात्रा करने का मौका मिल सकता है। अगर आप वाकई में प्रयास कर रहे हैं विदेश जाने का या विदेश की आपसे विदेश से जुड़ी कोई कामकाज आप शुरू करना चाहते थे तो आपको मौका मिल सकता है। उस मौके का फायदा आपको जरूर उठाना चाहिए, क्योंकि वो आपके जीवन में बड़े बदलावों को लेकर आने वाला रहेगा। अब पहले भाव में शनि जो हैं थोड़ी बहुत चुनौती जरूर लेकर आ सकते हैं, लेकिन आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यहाँ गुरु जो है वो हर एक चीज को संभालने का कार्य करेंगे। गुरु संभालेंगे फरवरी माह की शुरुआत से ही, और मध्य माह के बाद में शुक्र स्थितियों को संभालते हुए दिखाई देंगे। उपाय जरूर करें इस महीने में। उपाय की अगर बात करूं तो शनिवार के दिन, प्रत्येक शनिवार के दिन शनि चालीसा का पाठ करें। कुत्तों को खाना खिलाना बिल्कुल ना भूलें। कुत्तों को खाना खिलाना आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।